हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कटहल आलू की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी इतनी स्वादिष्ट है कि आप सब्ज़ी के साथ साथ प्लेट को भी चट कर जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए देर की इस बात की शुरू करते हैं Recipe. तो यहाँ पे 500 ग्राम कटहल लिया है, इसको ये छिलके को निकाल के इस तरह से पीसेस में कट कर लिया है। तो कटहल को साइड में रखा है और यहाँ पे गैस पे रख दिया है पानी गर्म होने के लिए। आधा छोटा चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और पानी में उबाल आ जाने के बाद कटहल को डाल देना है। कटहल डालने के बाद मिक्स कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए इसको उबाल लेना है। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। तो तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकते हैं कटहल हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। तो इसको निकाल लेंगे और साइड में ठंडा होने के लिए रहने देना है। और गैस पे रख दिया है कढ़ाई, इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच तेल। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें डाल देना है कटहल को और इसको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कटहल अच्छे से फ्राई हो गया है, तो इसको निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में एक चम्मच और तेल ऐड कर देंगे। तेल गरम हो जाने के बाद इसमें डालेंगे आलू। तो यहाँ पे मीडियम साइज़ के तीन आलू को उबाल के लिया है और इसके छिलके को निकाल दिया है। तो इसको भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे, मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आलू भी अच्छे से फ्राई हो गया है, तो इसको भी निकाल लेना है। निकालने के बाद इसी कढ़ाई में चार चम्मच तेल डाल देंगे। तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है। तो यहाँ पे तेल गर्म हो गया है, तो इसमें डालना है प्याज को। तो यहाँ पे मीडियम साइज़ के तीन प्याज को बारीक कट करके लिया है। तो आधा प्याज को यहाँ पे डाल देना है, आधे प्याज को बाद में ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे हाई रखना है। साथ ही में डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च, दो सूखी मिर्च और इन सारी चीज़ को हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से फ्राई हो गया है, तो इसको निकाल लेना है। निकालने के बाद इसी तेल में डालेंगे साबुत खड़े मसाले। तो यहाँ पे खड़े मसाले में हमने आधा छोटा चम्मच जीरा, काली मिर्च, दो तेज़पत्ता, दालचीनी का टुकड़ा, लौंग और सूखी मिर्च, दो बड़ी इलायची और एक छोटी इलायची लिया है।
और साथ ही में डाल देना है थोड़ा सा हींग, आधा छोटा चम्मच के करीबन। और जो आधा हमने प्याज कट करके रखा था उसको भी डाल देंगे और हल्का सा इसको फ्राई कर लेना है। गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और प्याज को फ्राई होने देंगे। जब तक प्याज फ्राई हो रहा है तो इसमें डाल मिक्सर जार में हमने जो पहले ब्राउन प्याज बनाया था उसको डाल देंगे। साथ ही में सात से आठ लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल के और थोड़ा सा पानी डाल के इसको स्मूथ सा पीस लेना है। तो मसालों को पीस लिया है, इसको भी साइड में रखते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से फ्राई हो गया है। तो इस गैस का फ्लेम लो रखेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच जीरा काली मिर्च पाउडर डाल देना है। साथ ही में डालेंगे एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे हमने तीखी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आपको तीखा पसंद हो तो आधा छोटा चम्मच आप तीखी लाल मिर्च पाउडर डाल लीजिएगा। लो फ्लेम पे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद थोड़ा सा पानी डाल के एक से डेढ़ मिनट के लिए मसालों को पका लेना है। तो यहाँ पे एक से डेढ़ मिनट के लिए मसालों को पका लिया है। तो इसमें डाल देंगे प्याज और लहसुन अदरक जो हमने पीस के रखा है, इसको डालेंगे। थोड़ा सा पानी डाल दिया है। साथ ही में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच डाल दिया है किचन किंग मसाला हो तो आप डालिएगा या फिर स्किप कीजिएगा। साथ में डाल दिया है स्वाद के अनुसार नमक और मसाला को एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेना है। और एक से डेढ़ मिनट के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। मसाला भी कच्चा है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसको ढक के डेढ़ से दो मिनट के लिए मसालों को पकाना है। तो यहाँ पे हम डेढ़ से दो मिनट के बाद देख सकते हैं मसाले अच्छे से पक चुके हैं। टोटल हमने इसको पाँच से छः मिनट के लिए मसालों को पकाया है। तो इसके बाद इसमें डाल देंगे आलू और कटहल को। मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें जाएगा पानी। तो पानी यहाँ पे आप अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा, जैसी भी आपको ग्रेवी चाहिए। मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे ढक के इसको मीडियम लो फ्लेम पे पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ देंगे या फिर कटहल सॉफ्ट होने तक। पाँच से छः मिनट के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रेवी को और कटहल को भी चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कटहल अच्छे से पक चुका है। तो इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, दो हरी मिर्च मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद गैस को बंद कर देना है और इसको ढक के दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देना है। और दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं गर्मा गर्म कटहल आलू की सब्ज़ी एकदम तैयार है। आज मैं आपको प्लेटिंग करके नहीं दिखाऊँगी क्योंकि मेरे मुंह में आ रहा है पानी। तो ये इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आशा करती हूँ कि आज की ये।